आज हमारे साथ एक बहुत खास हस्ती जुड़ी है। She is a beacon of light and wisdom. उनकी कई बातों से हम कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में जरूर इंस्पायर हुए हैं। लाइफ की जर्नी में सही पाथ क्या होना चाहिए, हर चैलेंज को कैसे फेस करना है, अपने इनर सोल से कैसे कनेक्ट किया जाए, ये सब जवाब है उनके पास। A guiding star, a true maestro of motivation, we have today with us the one and only Jaya Kishori ji. Thank you so much ma'am, आप हमारे शो पे आए एंड आपका आपका इतना बिजी स्केड्यूल होता है और आपने इतना वक्त निकाला, इतनी दूर से आप आए हो, उसके लिए तहे दिल से शुक्रिया करते हैं आप।
थैंक यू, आपने मुझे बुलाया। I am very happy to be here. Thank you.
आगे ना मैम, मैं हमेशा कुछ ना कुछ तैयारी करके आता हूँ, तो जब ये एपिसोड हमने फाइनल किया तो मैं काफ़ी कुछ रिसर्च कर रहा था या मैं टीम के साथ बात कर रहा था, तो ये पहली बार हुआ है कि मेरे पास कोई भी क्वेश्चंस नहीं थे और मेरे क्यू कार्ड बिल्कुल खाली हैं कि मैं आपसे क्या पूछूंगा। पूरी दुनिया आपसे चीज़ें आपकी सीख के आगे बढ़ी हैं, आप इतनी motivation देते हो, spirituality में आज हिंदुस्तान में आप सबसे बड़ा नाम हो, तो मेरी इतनी हिम्मत भी नहीं हो रही थी और मैं खुद भी आज भी नर्वस हूँ कि मैं आपसे कैसे क्वेश्चन पूछूंगा, क्योंकि मेरी नॉलेज तो <laughs> आपके आगे दो परसेंट भी नहीं है। बट चलिए शुरुआत करते हैं मैम, आपकी जर्नी से शुरू करते हैं। सो बचपन बेसिकली कहाँ बीता मैम आपका?
बचपन मेरा कोलकाता में ही बीता और पर आई थिंक बचपन बीता क्या, मैंने बचपन से ही शुरुआत करी थी।
जी।
तो मेरा बचपन एक्चुअली मेरा स्ट्रगल पीरियड था जिसमें सबसे ज़्यादा मेहनत, काम, सीखना मैंने किया, तो मैंने वो बचपन में ही किया था।
जी। ओके, सो कौन सी क्लास से बेसिकली आप spirituality में आ गए थे? आप uh, किस किस टाइम आपको ये फील हुआ कि मैं इस इस फील्ड में जाना है?
मैं मैं छः साल की थी तो मुझे feel to be very honest काफ़ी लेट हुआ, पर मैंने शुरुआत बहुत जल्दी कर दी थी। तो मैं छः साल की थी मैंने शुरुआत की।
जी।
पहले मैंने गाने से, भजनों से शुरुआत करी थी और आई थिंक मैं ग्यारह बारह साल की थी तब मैंने पहली कथा करी थी तीन दिन की।
जी। अच्छा।
और मैं मे बी पंद्रह सोलह साल की थी जब जिस एज में आपको लगता है कि अच्छा अब मुझे समझना चाहिए मुझे लाइफ में क्या करना है, क्या बनना है, और उस एज में मैं ऑलरेडी बन चुकी थी। तो मतलब मैंने फील्ड में अच्छा काम कर लिया था। तो छः से पंद्रह साल आपने काफ़ी साल तक काम कर लिया है, आपने दुनिया देख ली है, आपने चीनों चीज़ों को समझ लिया है।
जी। जी। दस साल, वन डिकेड ऑलमोस्ट।
तो आ, मुझे ऐसा लगा कि आपने तो देख लिया आपको जो देखना था, स्ट्रगल कर लिया, और अब उसके बाद जो क्यूरियोसिटी मेरे अंदर जागी थी कि नहीं अब मुझे खुद से सब कुछ करना है, क्योंकि तब तक आप बहुत यंग होते हैं, आपके आसपास लोग होते हैं आपको समझाने के लिए।
जी। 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 जी।
मेरे पेरेंट्स हमेशा मेरे साथ थे, तो शुरुआती दौर पे ज़्यादातर पढ़ाई उनकी थी जो मुझे समझाते थे।
जी। सो बेसिकली ये uh, सारा जैसे घर पे कहते हैं एनवायरनमेंट होना बहुत ज़रूरी है, तो uh, ये एनवायरनमेंट से आपको आगे आप uh, इसका शौक हुआ या इंटरेस्ट पैदा हुआ?
हाँ जी, हाँ जी, ये इंटरेस्ट पैदा हो गया था जी।
ओके।
और फिर मुझे ऐसा लगा कि जिस जो चीज़ करने में आपको मेहनत फील नहीं हो रही है, कि आप इतने साल से कर रहे हो और आपको पता भी नहीं चला इतने साल निकल गए, तो उससे बेहतर फील्ड क्या हो सकता है आपके लिए।
जी। हाँ हाँ।
शायद उस एज में मैंने चुना था कि हाँ मुझे करना तो यही है अब आगे।
जी जी। अच्छा, एक जैसे छः साल से लेके आपने बताया सिक्सटीन इयर्स तक आप रेगुलरली आपने अपने आप को बिल्ड किया और ट्रेन किया। इस दौरान हम अगर हम अपनी भी बात करें या हम ज़्यादातर नॉर्मल बच्चों की बात करें, इस दौरान जितने भी स्टूडेंट्स होते हैं, बच्चे होते हैं, वो आ, कोई वीडियो गेम्स खेलते हैं या कोई अपनी फ़न एक्टिविटीज़ करते हैं या स्कूल जाते हैं या ऐसी चीज़ें करते हैं। आई वुड नॉट से कि वो प्रोफेशनल हो जाते हैं इस दौरान, वेरी रेयर। सो uh, कभी आपको ऐसा फील नहीं हुआ कि आप कुछ मिस कर रहे हो इस दौरान, because you must have been devoting a lot of time in this, है ना? तो आपको कभी ऐसा फील नहीं होता था उस दौरान कि मेरे जो साथ की मेरे फ्रेंड्स हैं वो तो सब एंजॉय कर रहे हैं, फिल्म भी देखने जा रहे हैं, ये भी कर रहे हैं? सो हाँ
उस वक्त होता था बहुत, और मूवीज़ वगैरह तो हमारे एक्चुअली स्टार्ट में इतना ज़्यादा था ही नहीं, क्योंकि उस एज में तो क्या ही आप इतना देखने जाते हो।
जी। जी।
और जैसा मैंने कहा कि 11, 12, 13 साल की उम्र में तो मैं खुद से बहुत ज़्यादा डिवोटेड हो चुकी थी, तब फिर किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं होती थी कि अच्छा हाँ आपको अब ये करना है। बट हाँ, स्टार्टिंग पीरियड में मुझे था कि जब आपको बच्चों के खेलने की आवाज़ आती है और तब आप रियाज करने <laughs> बैठ रहे थे, या तब आपके टीचर आपको पढ़ाने आ रहे हैं, या आपको कोई स्क्रिप्चर पढ़ने की ज़रूरत है, तो तब मुझे शायद ऐसा लगता था कि मुझे खेलना है, मुझे भी बाहर जाना है।
जी। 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 जी।
बट फिर I think after a couple of years मुझे ऐसा लगने लगा कि हर किसी का अपना स्ट्रगल टाइम होता है।
जी।
तो आज अगर मैं देखूँ तो मेरे एज के जो लोग हैं वो स्ट्रगल कर रहे हैं, वो अपने लाइफ में कुछ बनने की कोशिश कर रहे हैं या एक प्लेस अपनी बनाने की कोशिश कर रहे हैं, जो मैंने गॉड्स ग्रेस बना ली है।
जी। हंड्रेड परसेंट। जी।
तो शायद अब मेरे पास काफ़ी ज़्यादा कंफर्ट है, बहुत ज़्यादा फ्रीडम है, काम करने का भी फ्रीडम है, मैं अपने अकॉर्डिंग काम चूज़ कर सकती हूँ, मैं हॉलीडे ले सकती हूँ, मैं काम चाहूँ तो कुछ समय तक बंद भी कर सकती हूँ।
जी। जी।
So I made that place.
जी।
तो लेकिन अब जो मैं एंजॉय कर रही हूँ वो वो नहीं कर पा रहे, क्योंकि वो स्ट्रगल कर रहे हैं।
जी।
उस वक्त उन्होंने एंजॉय किया, मैंने नहीं, मैंने स्ट्रगल किया। तो आपको कुछ तो सैक्रिफाइस करना ही पड़ता है।
जी।
किसी को कोई पीरियड, मैंने बचपन का पीरियड सैक्रिफाइस किया।
सो वो दस साल के दौरान आपने बहुत मेहनत करी होगी, तो पर डे जैसे होता था आप कितनी देर रियाज करते थे या आपका स्केड्यूल क्या होता था उस टाइम पे?
तो मोस्टली मेरा स्टार्टिंग uh, डेज़ में स्केड्यूल, आप स्कूल जाते हो तो मॉर्निंग में आपको जल्दी उठना पड़ रहा है, स्कूल है, तीन चार बजे तक तो आपकी स्कूल की चीज़ें ख़त्म नहीं होती है, फिर आपके स्कूल के ट्यूशन्स होते थे और तो वो ख़त्म करते मुझे नाइन नाइन थर्टी हो जाता था और उसके बाद मेरी स्पिरिचुअल एजुकेशन शुरू होती थी।
जी। ओके।
तो वो मैं आज भी कहती हूँ कि मुझे थोड़ी सी रात को पढ़ने की ही आदत है, मेरी हैबिट एक रात को पढ़ने वाली है कि मैं रात को ज़्यादा क्रिएटिव होती हूँ।
जी। I think creative बंदे, हाँ जी, सारे ही।
That is all, हाँ जी, that is all because of that, क्योंकि दिन में मेरे पास उस वक्त टाइम ही नहीं होता था, तो वो इतनी हैबिट हो चुकी है मुझे कि अब रात को ही मेरे दिमाग में अच्छे आइडियाज़ आते हैं, मैं कुछ लिख सकती हूँ या पढ़ सकती हूँ। तो उस वक्त वो जर्नी मेरी nine thirty to maybe twelve thirty one o'clock तक पढ़ाई होती थी। Then I have to sleep, क्योंकि आपको फिर साढ़े छः बजे उठ जाना है स्कूल के लिए।
उठना है, जी जी जी।
तो यही भाग दौड़ मेरी रहती थी।
सो अप्रॉक्सीमेटली आप चौदह घंटे एवरी डे वर्क कर रहे थे और छः साल की उम्र में, जिस टाइम पे मुझे ऐसे लगता है कि आ, किसी को समझ भी नहीं होती है एंजॉयमेंट की तरफ, कमाल है, बा कमाल है। अच्छा, पेरेंट्स का ना लाइफ में मैं हमेशा सबसे पूछता होता हूँ कि बहुत बड़ा रोल होता है। पेरेंट्स का क्या टेक था उस दौरान, वो क्या फील करते थे या कितने सपोर्टिव थे या आपको किस तरीके से मोटिवेट करते थे? क्योंकि उस दौरान बचपना होता है तो आप कहीं ना कहीं डीमोटिवेट भी होते होगे कि मैं प्रैक्टिस तो इतनी कर रही हूँ, मैं मेहनत इतनी कर रही हूँ, बट कुछ रिजल्ट निकल के आगे नहीं आ रहा।
हम्म, बहुत बहुत आई थिंक मैं आज जो भी हूँ अपने पेरेंट्स की वजह से ही हूँ। और स्पेशली जब आप एक ऐसे फील्ड को चुन रहे हो जो फील्ड से पेरेंट्स डरते हैं।
जी।
मैं हमेशा कहती हूँ कि ज़्यादा कोई स्पिरिचुअल या भक्ति में जाने लगता है तो पहली चीज़ तो लोग सोचते हैं इसकी शादी करवा दो या वापस से इसको थोड़े से मटेरियलिस्टिक वर्ल्ड में लेकर आओ, कहीं अलग ही ना निकल जाए, घर बार छोड़ ना दे।
जी। जी।
मेरे पेरेंट्स को कभी इस चीज़ का डर नहीं था, उन्होंने तो डे वन से मुझे बहुत सपोर्ट किया और शुरुआत में उन्होंने ही किया।
जी।
मुझे तो बस एक इंटरेस्ट जागा था कि मुझे कुछ अच्छा लग रहा है, पर बच्चों को तो इतनी समझ नहीं होती कि अच्छा लगने के बाद आपको क्या पढ़ना है क्या है।
जी। बिल्कुल।
तो उन्होंने मुझे संगीत क्लासेस में डालना हुआ, स्क्रिप्चर्स पढ़ाना हुआ, रियाज कराना हुआ, क्योंकि अब आपने बोल दिया आपको अच्छा लगता है, पर आप इतने ईमानदारी से रियाज तो नहीं करेंगे।
जी।
तो my father used to sit कि आप रियाज करो, तो वो मुझे रियाज कराते थे और वो भी काफ़ी अच्छा गाते हैं, तो उन्हें ऐसा लगता था कि शायद वो चीज़ मेरे अंदर आई तो उनको बहुत खुशी मिलती थी। फिर स्क्रिप्चर्स वो पढ़ते थे और बेस्ट पार्ट्स मुझे देते थे पढ़ने के लिए, क्योंकि आई वॉज टू बिजी मेरे स्कूल वर्क के साथ भी, और एक बच्चे होने के नाते you know आपको समझना पड़ता है कि बहुत एक साथ आप सब चीज़ उनको नहीं समझा सकते, उनके अपने रीजंस अपने क्वेश्चंस होते हैं जो बहुत थे।
जी जी।
तो उन्होंने बहुत ही पेशेंटली मेरे साथ काम किया, मुझे सपोर्ट किया और मैंने जो जो बोला कि अब मुझे ये पसंद आ रहा है तो ये करते हैं, या अब मुझे ये फील्ड की नॉलेज ज़्यादा लेनी है।
में जाना है। हाँ।
जैसे कथा एक ऑल टुगेदर अलग फील्ड थी भजन से अगर देखा जाए।
बिल्कुल। जी।
देन हमने श्रीमद् भागवत करी, जो एक बहुत बड़ा स्क्रिप्चर है, जो आप मतलब हमने कभी सोचा भी नहीं था, आपके घरों में रखी रहती है, जैसे गीता जी है, रामायण, तो वो रखी रहती है, कोई नहीं सोचता कि शायद मैं वो एक दिन कर सकती हूँ।
अच्छा जी। जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल। हाँ।
तो वो हुआ एंड देन मोटिवेशनल सेशंस हुए एंड अभी तक आई फील कि उनका सपोर्ट ख़त्म नहीं हुआ है, उनकी मेहनत ख़त्म नहीं हुई, वो मेरे साथ काम करते हैं, आज भी काम करते हैं।
जी। जी। जी।
और शायद वो मेरे अंदर एक motivation पैदा करता है कि अगर वो ही नहीं थके अभी तक तो मतलब मेरे पास तो सवाल ही नहीं होना चाहिए इस चीज़ का।
जी। बिल्कुल, बिल्कुल। Are they proud of you now?
I think so.
<laughs> क्योंकि पेरेंट्स का ये ज़रूर रहता है ना कि वो अ, प्यार भी बहुत करते हैं और वो प्राउड होते भी हैं, बट वो कभी इजहार नहीं कर पाते।
<laughs> पर
तो क्या
जी, मेरी मॉम आई थिंक बहुत ज़्यादा अप्रिशिएट करती है, पर आई थिंक माएँ ऐसी ही होती है कि वो हमेशा छोटी छोटी चीज़ों में खुश होती है।
जी।
बट आई स्टिल रिमेंबर जब मैं मूवी दंगल देखने गई थी एंड हम सभी गए थे, मैं, मेरे पापा, और वो पूरी मूवी में आई वाज जस्ट वॉचिंग पापा कि ये आप हैं।
जी।
<laughs> यू नो कि लास्ट में जब उन्होंने अपनी बेटी को शाबाश बेटा बोला था कि, और उसको लगा था कि, तो वो बहुत कम होता है, बट आई थिंक वो आपके लिए बहुत मायने रखता है।
हाँ। हाँ जी। जी, जी। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। वो इस जी।
तो मेरे पापा कम तारीफ़ करते हैं, पर जब करते हैं तो फिर ऐसा लगता है कि आई थिंक यही, इसी के लिए मैंने सारी मेहनत करी है।
जी। ये मेहनत करिए, बिल्कुल। अच्छा jaya जी, जब आप छोटे थे, टेंथ क्लास या ट्वेल्थ क्लास कर रहे थे, आपके, आप स्कूल जाते थे, आसपास जितने भी बच्चे हैं मेजरली क्या फोकस होता कि डॉक्टर बने, इंजीनियर बने, मे बी आई ए एस अफसर बने, या इन फील्ड्स की ही ज़्यादा डिस्कशन होती होती है। तो वो सर्कल में जब डिस्कशन करते थे और कहते थे कि मैंने इस फील्ड में जाना है, तो what was the reaction of the your friends?
बट मेरे लिए जाना कभी भी एक बात नहीं थी। जैसा मैंने कहा कि मैं तो ऑलरेडी उस फील्ड में थी, तो इलेवन ट्वेल्व हो तो आप उस वक्त वो बात कर रहे होते थे कि उनको बनना है, और मेरे पास ऐसी कोई बात ही नहीं होती थी, क्योंकि आई वाज लाइक मैं तो बन चुकी <laughs> मतलब मुझे तो बस काम करना है, अब आपको काम करते रहना है, आप तो बन चुके।
थी, हाँ जी। <laughs> जी। जी। जी।
तो मैंने अठारह साल में ही श्रीमद् भागवत कर ली थी। मैं क्लास ट्वेल्व में थी, मैं बोर्ड से पहले अक्टूबर में मैंने अपनी पहली कथा करी थी श्रीमद् भागवत सेवन डेज़ की।
जी। जी। ओके।
तो मेरे लिए कभी ये नहीं था कि मुझे करना है। हाँ, डेफिनेटली कोई समझता नहीं था उस वक्त इन चीज़ों को, बट मेरे इतने बहुत ज़्यादा दोस्त थे भी नहीं, क्योंकि I was too busy with my work कि आपके पास इतना टाइम नहीं था आप दोस्तों को, इतने दोस्तों को दे पाओ।
जी। जी। हाँ, हाँ।
मेरे कुछ गिने चुने दोस्त थे एंड मैं बहुत ही लकी हूँ कि वो उस चीज़ को समझते थे और वो बहुत प्राउड फील होते थे।
जी।
उनको ऐसा लगता था कि मैं कुछ ऐसा कर रही हूँ जो उनको लगता है कि हमें जिस चीज़ को लेकर आगे काम करना है, she has already done that.
कर जी। जी, जी।
तो वो मुझे काफ़ी सपोर्ट करते थे।
तो आप motivation थे उनकी।
हाँ जी, मुझे ऐसा लगता है, but motivation to be very honest नहीं, तो आई थिंक uh, वो तो कभी मोटिवेट नहीं होते थे मुझसे।
<laughs> नहीं, बिल्कुल।
मैं अगर उनको कुछ कहूँ तो उनको कहते यहाँ कथा नहीं, <laughs> वो आप वहाँ पे, बट फ्रेंड्स थे हम, वो उनको खुशी मिलती थी कि हाँ शी इज़ डूइंग समथिंग जो बहुत अच्छा है।
<laughs> But you you set that standard. जी जी।
बट वहाँ पे वो मुझे फील, आपको ग्राउंडेड आई थिंक आपके अपने ऐसे ही रखते हैं कि आपको वहाँ नहीं फील होने देते कि आप क्या कर रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी हाँ। हाँ जी हाँ।
यहाँ तो वो आपको आपकी जगह दिखा देते हैं, बट कहीं ना कहीं उनके फेस पे दिखता है कि दे आर हैप्पी कि आप क्या काम कर रहे हैं।
तो बैठ जा। <laughs> अब भी मिलते रहते हो अपने पुराने दोस्तों से?
बिल्कुल बिल्कुल। अगर मैं घर पे हूँ तो आई थिंक हम चाहे रिसेंटली जब मैं घर गई थी और मेरे पास ज़्यादा टाइम था नहीं, मैं वहाँ पर भी एक इवेंट के लिए ही गई थी और हमें बस आधी घंटे का शायद समय था और हमने कहा कि चलो चाय पी कर आते हैं कहीं पर।
जी। जी।
हम सिर्फ गए, हमने चाय पी, हमने बचपन की क्लास की बातें की, हम थोड़ा हंसे, literally for just half an hour, पर हमारे लिए वो काफ़ी था कि आपने पुरानी यादें ताज़ा कर ली वापस।
जी। ताज़ा कर ली। अच्छा, आप आपकी लाइफ में कितना बड़ा रोल रहा है आपके सक्सेसफुल होने तक, अ, कि फ्रेंड्स का कितना सपोर्ट रहा है या उनका क्या रोल रहा है आपकी जर्नी में?
मुझे ऐसा लगता है मेरे फ्रेंड्स मेरे माइंडसेट से काफ़ी मैच करते हैं और जो कुछ नहीं करते थे वो after a point of time मुझसे अलग हो चुके थे।
करने।
तो तब मुझे समझ में आया था और मैं काफ़ी अपने सेशंस में ये बात करती हूँ कि दोस्त बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं आपको सक्सेसफुल बनाने में, एंड नॉट दैट कि वो आपको कुछ सीख देते हैं, टू बी वेरी ऑनेस्ट, पर जैसी माइंडसेट उनका होता है ना, तो मेरे अभी जो दोस्त हैं हम कहीं ना कहीं काम सब अलग अलग कर रहे हैं, कोई कॉमर्स फील्ड में है, कोई सीए है, कोई डॉक्टरी के फील्ड में है, कोई सोशल मीडिया के फील्ड में है, कोई जर्नलिज्म के फील्ड में है, पर हम सबका माइंडसेट है कि हमें कुछ करना है, हमें अपनी अपनी लाइफ में कुछ ऐसा करना है जो एक मार्क लेकर आए।
जी। हम्म हम्म हम्म। अचीव करना। हाँ हाँ।
तो मुझे ऐसा लगता है कि वही दोस्त सब रह गए हैं मेरी लाइफ में कि हम सब एक जैसी सोच रखते हैं, और इसीलिए अगर मैं एक साल तक भी बिजी हूँ और मिल नहीं पा रही हूँ तो उसको उन चीज़ से प्रॉब्लम नहीं होती है।
जी जी। फर्क नहीं पड़ता। जी।
हम एक साल बाद भी अगर मिलेंगे, हम लिटरली वहीं पे जहाँ छोड़े थे हम लास्ट एक साल पहले, वहीं वापस मिलते हैं।
I think those are only true friends. और आई थिंक दोस्तों के बीच वो किस्से भी वही होते हैं।
जी।
अ, अगर हम बात करें कि आज भी मिले तो हम वही दस किस्से हैं अपने पास टोटल डिस्कस करने को भी।
और वही है जब आप स्ट्रगल कर रहे थे, आई थिंक किस्से वही होते हैं कि मैं हमेशा कहती हूँ फेलियर्स ही सबसे ज़्यादा सीख देते हैं और सारी कहानियाँ उसी वक्त की होती है।
<laughs> जी। हाँ जी हाँ। जी। हाँ हाँ।
सक्सेसफुल होने के बाद आपके पास इतनी कहानियाँ नहीं होती है।
नहीं होती। हाँ जी हाँ।
तो हमारी कहानियाँ भी वही है कि हमने स्कूल में क्या किया, ट्यूशन में क्या किया, और उसी पे हम हंस लेते हैं।
<laughs>
और फिर वही बात है कि हम कहते हैं कि पता ही नहीं चला कितनी जल्दी सब बड़े हो गए हैं, पर ठीक है, लाइफ गोज ऑन।
जी जी। और हाँ जी बिल्कुल।
लेकिन बस कुछ आपके अच्छे लोग आपके साथ हैं।
जी।
तो मैं हमेशा कहती हूँ कि सारे रिश्ते ऑलमोस्ट भगवान ने बना के ही भेजे हैं, फैमिली, सिबलिंग्स, पार्टनर के लिए भी कहते तो है कि ऊपर से जोड़ियाँ आती है, पता नहीं अब आज की जोड़ियाँ देखें, लेकिन एक दोस्त है जो भगवान ने जिम्मेदारी आपको दी है, तो वो तो हम थोड़ी ठीक से निभा लें।
जी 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 हाँ जी हाँ हंड्रेड परसेंट बन के आती है। हाँ जी। <laughs> फ्रेंड्स, हाँ जी। जी जी। और आई थिंक uh, दोस्त एक ऐसा इंसान होता है लाइफ के अंदर जो कि बेसिकली आपकी लाइफ में पैरेलल रोल ही प्ले कर रहा है पूरा। आप डीमोटिवेट हो तो आपको सबसे पहले उसी की याद आती है, क्योंकि पेरेंट्स से हम कई बार डरते भी हैं, बात करने से भी।
हाँ जी,
कई ऐसी बातें जो हम शायद अपने पेरेंट्स से, रिश्तेदार से या इवन पार्टनर से नहीं कर सकते, वो हम अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करते हैं।
दोस्त जी।
jaya जी, spirituality में uh, आज अगर हम देखें बहुत सारा डिजिटल वर्ल्ड आ गया है, तो uh, जो spirituality की एग्जैक्ट नॉलेज है या सही तरीके से मायने से जो spirituality है वो आगे आने लगी है। पहले एक टीवी का वक्त था जब उतनी आप कहें सपोर्ट सिस्टम नहीं था, डिजिटलाइजेशन नहीं थी, तो वो निकल के आगे नहीं आती थी। आजकल के वक्त में you know people have started believing in it and इससे काफ़ी फ़र्क पड़ रहा है, लोगों की मेंटल हेल्थ पे काफ़ी इंप्रूवमेंट हो रही है। तो थोड़ा सा उसका भी आप ब्रीफ दें कि spirituality एक्चुअली आपकी लाइफ में क्या चेंज लेके आती है और क्या बेटर करती है।
फर्स्ट ऑफ ऑल, एक तो हर इंसान की अपनी खुद की स्पिरिचुअल जर्नी होती है और चेंजेस भी अपने खुद के होते हैं।
जी।
तो कई होंगे जिनको काफ़ी मेजर एक्सपीरियंसेस होने लगते हैं spirituality में, मेडिटेशन में। मेडिटेशन एक बहुत बड़ा रोल प्ले करता है spirituality में, इसलिए आप देखिए मोस्टली सभी आपको कहते हैं कि you should meditate.
जी। Meditate, yes.
अब उसके भी आपके अपने अपने तरीके हैं, कोई चैंटिंग लेता है, कोई नेचर के साथ टाइम स्पेंड करना मेडिटेशन है, कोई कोई सोशल वर्क करने को मेडिटेशन कहता है, कोई ब्रीदिंग प्रोसेस को मेडिटेशन कहता है। So you have your own space कि वहाँ पर भी आप क्या करना चाहते हैं।
ओके।
बट spirituality uh, आपके अंदर जो बहुत ही आई थिंक जनरल चेंजेस लेकर आती है, दैट इज़ वो आपको बहुत काम करती है।
जी।
आप सिचुएशंस को uh, कहते हैं ना कि जब कुछ तामझाम हो रहा है तो शायद आपकी बॉडी थोड़ी अलग होकर दूर से उसको देख रही है कि मुझे क्या करना है क्या नहीं करना है।
जी। हाँ।
आई थिंक वो माइंड इनडायरेक्टली अंदर से कर रहा है, पर आपको वो एक बाहरी पिक्चर दिखाता है कि आप खुद से भी दूर होके बाहर से एक पिक्चर देख रहे हैं और फिर आप डिसीजंस ले रहे हैं।
जी। जी। जी।
तो शायद वो आपकी लाइफ में बहुत अच्छे डिसीजंस लेकर आता है। तो डिसीजन मेकिंग बहुत स्ट्रांग हो जाता है आपका।
जी।
इमोशनली वो आपको बहुत स्ट्रांग करते हैं, स्टेबल करते हैं कि आप इमोशनल स्टेबिलिटी ना खो दे और उसकी वजह से कोई गलतियां ना कर दे।
जी। जी। जी।
And I think last is जो सबका मेन गोल हो सकता है spirituality का, एक हायर लेवल ऑफ अवेयरनेस।
जी। जी।
आपकी कॉन्शियसनेस को वो एक इस लेवल पे जहां आप मैं, तेरा, मेरा से अलग होकर थोड़ा ऊंचा होकर देखते हैं कि नहीं आप क्या करना चाहते हैं या आप लाइफ के लिए क्या करना चाहते हैं, यूनिवर्स के लिए क्या करना चाहते हैं।
जी। जी। हाँ, हाँ। हाँ। जी, जी। जी।
तो स्टार्ट में शायद मैं सिर्फ मेरे लिए काम करती थी, पर फिर एक टाइम बाद आपको लगता है कि नहीं आपके काम से हाँ लोगों के लिए क्या हो सकता है।
हाँ, हाँ। एजुकेट अबाउट अदर्स। हाँ। जी, जी, जी।
तो अब शायद मेरे लाइफ में जो भी नई चीज़ें मैं करने की कोशिश कर रही हूँ, दैट इज़ कि अब ऐसा क्या हो कि और हेल्प हो सकूँ।
जी।
तो मोटिवेशनल सेशंस यही है, अदरवाइज मुझे ज़रूरत नहीं थी ये करने की।
जी जी हाँ जी।
I was very busy with my work, I was happy with my work, मुझे और नए काम की ज़रूरत नहीं थी।
ji. जी।
बट मुझे ऐसा लगता था सेवन डेज आज के यूथ के पास नहीं होता।
इतनी छोटी एज में आ, ये सोचना, बिकॉज़ आज हम बात करें इस एज में तो हम यही सोचते हैं कि मेरा करियर, मेरी ग्रोथ, मेरा पैसा, मेरा घर बन जाए, मेरी गाड़ी बड़ी होनी चाहिए, everything is me and my growth.
जी।
इस टाइम पे इतनी छोटी एज में आप इतना बड़ा थॉट रखते हो कि आप दुनिया को अवेयर कर रहे हो मल्टीपल चीज़ों के लिए, ये motivation कहाँ से आई?
ये spirituality, जैसे मैंने आपका, क्योंकि मैंने बहुत अर्ली एज शुरू कर दिया, तो जो चेंजेस आपको शायद एक इंसान 20, 23, 24, 25 से शुरू करेगा, उसको हो सकता है कुछ साल लगे।
जी।
मैंने छः साल से शुरू कर दिया, मेरा एनवायरनमेंट वही था, मेरे परिवार में वही चीज़ें हो रही थी, मुझे सिखाया वही जा रहा था, मुझे पढ़ाया वही जा रहा था, तो अपने आप आपके अंदर वो बिल्डअप होने लगता है।
जी।
और एक एज के बाद फिर आपको समझ आता है कि ठीक है, आप जो कर रहे हैं ये एक बाय प्रोडक्ट है। मैं ये भी नहीं कहती कि आपको वो नहीं चाहिए, आज फेम है, मनी है, ये चीज़ों के लिए ही लोग काम करते हैं, बट एक टाइम बाद spirituality ये चीज़ों को एक बैक सीट पे डाल देती है कि ये मिल जाएगा, तुम ईमानदारी से काम करो, ये तुम्हारे पीछे ही है, ये सब कुछ तुमको मिलेगा।
जी। जी जी। जी। हाँ। मिल, हाँ।
So I always say this, हाँ जी, कि माता सरस्वती के पीछे भागिए, लक्ष्मी अपने आप पीछे आएगी।
ठहराव लेके आती। जी जी, अमेजिंग।
<laughs> लेकिन आप सिर्फ लक्ष्मी के पीछे भागते हैं तो कई बार आप भूल जाते हैं कि आपको जो ज्ञान या जो कला पे फोकस करना चाहिए वो फोकस चला जाता है।
जी जी। So it brings focus to your life and ji
yes, और एक्चुअल मोटिव पे, काम पे। इसीलिए फिर आपको रिजल्ट क्या है, फेलियर क्या है, उससे फर्क नहीं पड़ता, क्योंकि मेरा तो काम सिर्फ काम करना है, देखेंगे आगे क्या होता है।
ji. What all practices a normal individual can do uh, in terms of uh, spiritual upbringing और uh, कुछ भी ऐसी चीज़ें करें जिससे वो uh, ज़्यादा क्लीन हो, ठहराव आए ज़िंदगी में और फोकस हो। ऐसी क्या चीज़ें हैं, छोटी चीज़ें, जैसे अभी आपने बताया कि spirituality बहुत वाइड है, मल्टीपल uh, चीज़ों में है, किसी को किसी की सेवा करके spirituality uh, वो स्पिरिचुअल फील करते हैं, किसी को किसी तरीके से होती है।
हम्म।
बट आजकल यंगस्टर्स जितना आप देखोगे ना, अग्रेसिव बहुत ज़्यादा हैं, जल्दी सब कुछ चाहिए, ठहराव बहुत कम है। तो उन यंगस्टर्स के लिए आप क्या कह सकते हैं, क्या उन्हें बेसिक चीज़ करनी चाहिए जो उन्हें ठहराव लेके आए?
पहली चीज़ कि आप एक बैलेंस बनाइए हर जगह।
जी।
मैंने हमेशा अपने पेरेंट्स से सुना है दैट अति अंतता क्षति, किसी भी चीज़ की अति एक्सट्रीम होना आपको रुइन करने का काम करता है।
जी।
कुछ भी मीठा ज़्यादा खाइए आपको शुगर हो जाएगी, कड़वी चीज़ ज़्यादा होगी तो आपका स्वाद ख़राब हो जाएगा, कोई भी चीज़ एक्सट्रीम हो जाएगी तो वो ख़राब ही करेगी आपके लिए।
जी। जी।
जैसा अभी आपने कहा कि उनको हर चीज़ बहुत तुरंत चाहिए, that is because of electronic gadgets.
जी।
आप मशीनों के साथ इतना समय बिता रहे हैं कि आप इंसानों के साथ समय बिताना भूल गए हैं।
भूल गए, बिल्कुल बिल्कुल।
और इंसान आपको पेशेंस सिखाता है।
जी।
कि आप अगर किसी से बात कर रहे हैं तो वो इंसान डायरेक्टली, अगर मैंने आपसे कोई क्वेश्चन, आपने, आप मुझसे कोई क्वेश्चन पूछ रहे हैं, आपको आंसर्स हो सकता है पाँच मिनट के बाद जो एंड का होगा वो आपको मेन पार्ट मिल रहा है, पर उसके लिए आपको पाँच मिनट सुनना पड़ेगा तभी आपको वो मिलेगा।
जी। जी।
पर अब वही अगर आपको इंटरनेट पे चाहिए, आपको एक मिनट पे वो आंसर मिल जाएगा With in seconds, I think minute भी नहीं, विद इन सेकेंड्स।
जी। ji. हंड्रेड परसेंट हाँ
आपका पेशेंस खत्म होता है ना, फिर आपको लगता है यहाँ तो मुझे तुरंत मिल रहा है, तो इंसानों से वो दूर हो रहा है, इसलिए वो पेशेंस से दूर हो रहा है, वो नेचर से दूर हो रहा है।
जी जी। जी। हाँ जी। बिल्कुल।
नेचर अपना टाइम लेता है, आप बीज बोइए, पेड़ लगने में समय लगेगा।
जी जी। और आई थिंक कुदरत के साथ तो हमने टाइम बिताना ही बंद कर दिया है।
Exactly exactly. तो दो तीन चीज़ें जो बहुत ही बेसिक है, दैट इज़ कि ह्यूमंस के साथ बैठिए।
जी।
आज लोग बोलते हैं हमारी आदमियों से या लोगों से नहीं बनती, अरे इंसानों के इंसानों से नहीं बनती तो फिर किससे बनेगी आपकी?
जी। जी।
तो ये एक प्रॉब्लम इंसानों में हो रही है। तो नेचर के साथ बैठना, अपने आप के साथ बैठना, कि मैं हमेशा कहती हूँ कि दिन जब आप शुरू करते हैं तो कम से कम पाँच मिनट से ही शुरुआत करिए, और पाँच मिनट अपने आप को दीजिए, अपने थॉट्स को दीजिए कि आज दिन भर क्या होगा, क्या करना है, या नहीं भी करना है तो चुपचाप ही बैठ जाओ, पर वो पाँच मिनट अपने आप को दो।
जी। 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 हाँ।
आप इतने भागदौड़ में हो कि आपके पास अपने लिए समय नहीं है पाँच मिनट भी।
जी।
तो ये दो तीन चीज़ अगर आप शुरू कर देते हैं, और फिर थर्ड इज थोड़ा हाई लेवल जाता है, दैट इज़ कि अपने हर काम में ये सोचो कि मेरा तो भला हो ही रहा है, ठीक है, क्या किसी और का भी हो रहा है?
जी। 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 जी।
और अगर आंसर आपको येस मिलता है देन डेफिनेटली आप एक स्पिरिचुअल जर्नी की तरफ शुरू हो चुके हैं।
जी। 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 अमेजिंग। अच्छा, एक अ, इस अपब्रिंगिंग के दौरान जैसे अ, बच्चे होते हैं, जैसे भी आपने बताया कि हम इतने ज़्यादा इलेक्ट्रॉनिक हो गए हैं कि हम सारा दिन गैजेट्स में ही फंसे रहते हैं। आपने अभी पहले ये भी बताया कि अ, जब आप छः साल के थे तब से आपकी पेरेंट्स की इन्वॉल्वमेंट बहुत ज़्यादा रही। सो मेरा ये क्वेश्चन है, पेरेंट्स का कितना बड़ा रोल है नंबर वन एक लाइफ बच्चे की बनाने में या बनने में कि उसको किस रास्ते डालना है। दूसरी चीज़, पेरेंट्स के लिए आप क्या कहना चाहेंगे कि आ, कोई ऐसी चीज़ जो आप चाहते हैं कि पेरेंट्स करें अब आजकल के दौर में, जैसे पिछली बार शुभमन हमारे दोस्त हैं वो आए थे, वो उसने एक स्पेसिफिकली चीज़ की थी कि बच्चों को ग्राउंड ज़रूर भेजो, वो खेलें इंडिया या ना खेलें डज नॉट मैटर, उन्हें ग्राउंड ज़रूर भेजो, उनकी सेहत अच्छी रहेगी तो बहुत, सो क्योंकि पेरेंट्स का बहुत बड़ा रोल है उसमें।
जी।
सो क्या कहना चाहेंगे?
नहीं, डेफिनेटली आपने जो कहा बिल्कुल सही, और मैं हमेशा कहती हूँ कि जब पेरेंट्स बच्चों के लिए कहते हैं कि बच्चे बिगड़ गए हैं, मुझे ऐसा लगता है उसमें से काफ़ी ज़्यादा पार्ट पेरेंट्स का ही होता है, क्योंकि हम सोचते हैं वो बड़ा हो जाए तब हम उसे संस्कार देंगे या समझाएंगे, बट वो बड़े होने के बाद आपको ही समझदार नहीं समझता।
प्ले करते हैं। जी जी।
क्या वेट कर रहे वो समझदार हो जाए तब समझाएंगे, वो इतना समझदार है कि वो आपको समझदार नहीं समझ रहा।
जी।
तो जब वो बच्चे होते हैं, जब वो आपको सब कुछ मानते हैं, तब आपको उसको संस्कार देना चाहिए।
जी। जी। जी।
कहते हैं ना, जब मिट्टी गीली होती है आकार बन सकता है, लेकिन जब आप वो अच्छे से सूख गई है और एक आकार ले चुकी है, अब आप बोल रहे नहीं मुझे अब दूसरा आकार चाहिए, तो उसके लिए आपको मिट्टी को, आई I mean mean, वो यूटेंसिल को तोड़ना पड़ेगा।
तब करना चाहिए, हाँ। हाथ से निकल गए, हाँ जी, हाँ। जी जी बिल्कुल।
तो वो तो बहुत पेनफुल है।
And that is very difficult. हाँ जी।
हाँ, डिफ़िकल्ट भी है, पेनफुल कैसे कि बच्चे आपसे दूर हो जाते हैं, उनके बीच एक जनरेशन गैप जो हम कहते हैं बन जाता है।
जी। जी।
तो आपको ये याद रखना है पेरेंट्स को कि आप सिर्फ अपने बच्चे नहीं पाल रहे, आप आने वाली पीढ़ी पाल रहे हैं।
जी।
तो आपको उनकी सेहत का भी ध्यान रखना है, आपको उनके संस्कारों का ध्यान रखना है, आपको एजुकेशन का ध्यान रखना है, आपको उनको इतना काबिल बनाना है।
क्या बात है। जी।
So I think simple word में आई वुड से, कथा में मैं कहती हूँ कि आप अपने बच्चों को इतना काबिल बनाइए, अपने पैरों पर इतने अच्छे से खड़ा करिए कि एक दिन आपको उनको देख कर लगे कि अब तो मेरे जाने के बाद भी अपनी ज़िंदगी आराम से निकाल लेगा, इसको किसी की ज़रूरत नहीं है।
जी। जी। हम्म।
और ये लड़का लड़की दोनों के लिए होना चाहिए।
क्या बात है। जी जी।
और जब आप किसी चीज़ पे डिपेंडेंट नहीं होते ना, तो वो अपने रिलेशनशिप भी अच्छे से निभाते हैं, क्योंकि वो डिपेंडेंट नहीं है चीज़ों के लिए, वो सिर्फ इमोशनली अटैच्ड है, और फिर इमोशंस ही तो रिलेशनशिप को आगे लेकर आता है।
जी जी। नहीं है। बिल्कुल। हाँ जी, हाँ, बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। और आई थिंक इमोशंस पे ही दुनिया चल रही है।
Exactly exactly. पर हमने वो ख़त्म करके अब हम मटेरियलिस्टिक चीज़ों पे, क्योंकि हम खुद डिपेंडेंट हैं लोगों पे, तो आप उनको इंडिपेंडेंट बनाइए संस्कारों में, financially, education wise, health wise, spiritual wise, और आप देखेंगे अपने आप वो बच्चा इतना अच्छा होता जा रहा है कि आपको अब कुछ चिंता ही नहीं करनी है कि उसकी शादी कहाँ होगी, उसको काम, वो सब कर लेगा।
तो ये एक हाँ जी। <laughs> जी जी। जी जी। जी। जी जी। वो अपनी जर्नी आप ही बना लेगा।
हाँ जी, और तो मे, मेरे पेरेंट्स ने एक टाइम तक मुझे किया, और अब आई थिंक वो मुझसे कई बार पूछ भी नहीं रहे हैं कि कहाँ जाने के, मैंने कि अच्छा यहाँ पॉडकास्ट है, यहाँ इंटरव्यू है, यहाँ वो है, एंड देर ऑल ओके, क्योंकि अब उनको लगता है कि ये अपने डिसीजंस ले सकती है।
जी। जी। क्योंकि वो जो ट्रेनिंग थी उस दौरान उन्होंने बिल्कुल परफेक्ट दी है।
हाँ जी, हमने कर दी, बिल्कुल बिल्कुल।
जी।
तो वो चॉइस भी बच्चों को देना, उनको समझदार बनने देना, तो उनको गलतियां करने देनी पड़ेगी।
जी।
आप हर वक्त उनको उठा रहे हो, हर वक्त उनको ढक रहे हो, तो आपके जाने के बाद तो ढकने वाले हैं नहीं ना, दुनिया तो नहीं ढकती, दुनिया तो इतनी सी गलती को इतना बड़ा करती है।
हाँ। बिल्कुल। हाँ जी, हाँ। आई थिंक ये फिर जो बाद में एकदम शौक लगता है, क्योंकि कई बच्चे जो हम कहते हैं कि ये लाडला है, तो वो लाडला मुझे लगता है बड़ी गलत चीज़ है, क्योंकि लाडला होना एक एक पार्ट है, बट आप अगर उसे कुछ करने ही नहीं दे रहे, घर पे सब कुछ मिल रहा है, आप उसे अपनी जर्नी नहीं करने दे रहे, तो फिर तो बाद में चीज़ ख़राब ही होगी।
जी जी एग्जैक्टली, और तब आप बचाने के लिए होंगे नहीं।
जी जी बिल्कुल। अच्छा, एक मेरा क्वेश्चन था, बिकॉज अभी आप मेरे डॉटर से भी मिले, I have been blessed with a daughter, and मुझे ऐसे लगता है कि एक जो लड़की की जर्नी है ना, वो हमेशा लड़कों से थ्री टू फोर टाइम्स डिफ़िकल्ट है, क्योंकि जिस नज़रिए से देखा जाता है तो ये अच्छी चीज़ है बुरी चीज़ है मुझे नहीं, उस पर मैं कमेंट नहीं कर रहा, बट मुझे ऐसे लगता है कि लड़कियों को एक डिफरेंट तरीके से देखा जाता है कि नहीं, लड़के ऊपर रहेंगे, लड़कियां नीचे रहेंगी। उस सारी बेड़ियों को तोड़ के एक इतना बड़ा मुकाम हासिल करना जो कि किसी भी इंडिविजुअल ने मुझे नहीं लगता इंडिया में अभी तक किया है इन दिस सफियर, तो वो वो चीज़ हासिल करनी, आ, क्या motivation थी आपको एज ए फीमेल, क्या क्या प्रॉब्लम्स आती हैं और आपने उसको ओवरकम कैसे किया?
जैसा आपने कहा एग्जैक्टली आप स्पेशली जब ऐसे फील्ड में होते हैं जो पुरुष प्रधान ही फील्ड रहा है हमेशा से, अगर वहाँ महिलाएं रही भी है तो बहुत कम रही है।
जी।
तो एक तो इस फील्ड में जाना ही आपको पहले से समझा देता है कि चैलेंजेस तो आएंगे। तो मेरा ये अपने आप को अ, मनवा लेना कि ये इजी नहीं होगा, मेरा फर्स्ट स्टेप था कि ये इजी नहीं होगा, आपको फाइट करनी पड़ेगी, आपको लड़ना होगा, आपको रोकने की कोशिश की जाएगी। पर उस वक्त मैं कहती हूँ कि उस वक्त पेरेंट्स एक बहुत बड़ा रोल निभाते हैं। तो मेरे पेरेंट्स जो दीवार बन के मेरे लिए खड़े थे, मेरे सामने कभी नहीं कहूँगी पर मेरे पीछे, क्योंकि सामने रहेंगे तो मैं मैंने फिर वही बात की कि आप गलतियां नहीं करने दे रहे हो, आपने तो एक शील्ड बना ली कि बच्चे को कुछ होना ही नहीं चाहिए।
जी। बिल्कुल।
नहीं, वो पीछे थे कि अगर गिरी तो हम संभालने के लिए है, पर इसका मतलब ये नहीं कि हम गिरने से पहले ही पकड़ लेंगे, गिरना तो पड़ेगा। तो ये भी मुझे बताना उनका एक तरीका था मुझे मोटिवेट करने का कि प्रॉब्लम्स आएगी बेटा, लोग तुमको हर वक्त सही नहीं समझेंगे, तुम हर वक्त सही नहीं होगी, तो तुमको कई बार अपनी गलतियां भी माननी पड़ेगी, तुमको इस फील्ड को समझना पड़ेगा, बस रुकना नहीं है, ये याद रखना। तो ये मेरे अंदर हमेशा रहा कि नो मैटर व्हाट आप मुझे रोकने की कोशिश कर रहे हैं, आप जैसे हम कहते भी आजकल के व्यासपीठ पे लड़कियों को नहीं बैठना चाहिए, पर मुझे ऐसा लगता है कि क्यों नहीं बैठना चाहिए।
क्या बात है। जी।
अगर वो कुछ पढ़ रही है, अगर वो कुछ करने के काबिल है तो क्यों नहीं? एक बेसिक रीज़न तो आप मुझे दीजिए।
जी।
भगवान ने तो, मैं नहीं मानती भगवान ने कोई भेदभाव किया किया होता तो बारिश मर्दों पे ज़्यादा होती, सनलाइट मर्दों पे ज़्यादा होती, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है।
कभी भी नहीं। जी। जी। जी।
उन्होंने दोनों को एकदम इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ दी है।
हंड्रेड परसेंट हाँ जी हाँ।
तो अगर उन्होंने नहीं रोका तो फिर उन्हीं के काम में मुझे कोई और कैसे रोक सकता है?
हम्म हम्म।
तो ये आई थिंक एक motivation है। और पता नहीं, आप, मुझे ऐसा लगता है जब आप कुछ ऐसा करें ना जिससे आप प्यार करते हैं, आप खुद ही नहीं रुकते कि मुझे तो ये करना है, देखा जाएगा जो होगा।
जी। जी। सो
ये motivation था कि, और फिर प्रॉब्लम्स आई, आपने सहा, समझा, कई बार आप लड़े, कई बार आप चुप भी हो गए कि ठीक है इस वक्त मेरा पीछे हट जाना शायद ज़्यादा बेहतर है मेरे लिए, ताकि मैं जब नेक्स्ट टाइम आगे बढ़ूँ तो चार कदम ज़्यादा ले पाऊँ।
सही।
तो ये चीज़ें थोड़ा सा टेक्निकली समझ के किया और भगवान ने साथ दिया।
जी। कभी कभी तो फ्रस्ट्रेशन होती होगी।
बिल्कुल बिल्कुल। आई थिंक ट्रोलिंग, जब मैंने फर्स्ट टाइम ट्रोलिंग से इनकाउंटर हुआ मेरा, मैं फ़्लाइट में थी और एक होता है कि एक बेसिक ट्रोलिंग किसी की होती है, पर just because you are a girl तो आपकी ट्रोलिंग ही अलग वे की होती है, आपको बातें ही अलग कही जाती है।
जी। जी। बिल्कुल बिल्कुल।
और तब तो मेरी इतनी कोई बहुत खास एज भी नहीं थी कि आप समझ पाइए क्या है। तो मैं फ़्लाइट में थी और मैंने एक आर्टिकल देखा, एक फॉरवर्डेड आर्टिकल ही आया था, एंड आर्टिकल बहुत अच्छा था कि एक यंग बच्ची है जिसने बहुत अच्छा काम किया है और बहुत लोग पसंद कर रहे हैं।
जी।
तो मुझे ऐसा लगा कि अरे इतनी अच्छी बात है मेरे बारे में लिखी गई, आई शुड सी कि लोग क्या बोल रहे हैं। एंड कमेंट सेक्शन में कई ऐसी बातें थी जो, एंड मैं वहाँ रोने लग गई। और मैंने अपने पापा से कहा, वो मेरे साथ ही थे मोस्टली, वो मेरे साथ ट्रैवल करते हैं, एंड मैंने कहा कि मैंने तो कुछ भी गलत नहीं किया, तो मेरे बारे में ऐसा क्यों लिखा जा रहा है, ये ऐसे क्यों बोल रहे हैं मेरे बारे में।
हम्म। जी। जी।
एंड आई वाज यंग, तो आपको ऐसा लगा कि ऐसे क्यों, हाँ मैं तो मैं तो बच्ची हूँ, मैं तो।
क्या कर दिया ऐसा मैं?
लेकिन उस दिन मैंने दो चीज़ें समझी। एक जो मेरे पापा ने कहा कि तुम कुछ भी करो, लोग हर वक्त खुश नहीं होंगे तुमसे।
जी।
और इसका मैं सबसे बड़ा एग्जाम्पल देती हूँ कि आप लोगों को खुश करने के लिए काम मत करिए, क्योंकि लोग तो ऐसे हैं कि आप उनको खुश करने के लिए मर भी जाइए तो वो कहेंगे भाई मर तो गया पर मन से नहीं मरा, उसका मरने का मन नहीं था, तो ये तो इस पर भी खुश नहीं होंगे।
जी। जी। <laughs> जी। क्या बात है।
तो पहला ही वो चीज़ लेसन था कि मैं लोगों के लिए तो काम, खुश करने के लिए तो काम कर ही नहीं रही हूँ, मैं अच्छा काम कर रही हूँ।
जी।
अगर आप अच्छे होंगे तो आपको अच्छी लगेगी, और अगर आप अच्छे नहीं होंगे तो ऑब्वियसली किसी भी बुरे इंसान को अच्छा काम अच्छा नहीं लगता।
जी। जी। जी।
वो चीज़ हट गई थी। और दूसरा आ, कि जब आप आगे बढ़ने की कोशिश करते हैं तो लोग आपको पीछे खींचने की कोशिश करते हैं, क्योंकि उनका मन है उस पोजीशन पे आने का, लेकिन शायद वो मेहनत वो करना नहीं चाहते, तो वो कोशिश करते हैं कि जो यहाँ है हम यहाँ आने से अच्छा इसी को नीचे लेकर आए।
जी। जी। उसको खींच लें, बिल्कुल।
तो ये एक मेंटालिटी है, हाँ, ये जा भी नहीं सकता।
जी। और ये जा भी नहीं सकती।
और जैसे मैंने कहा बैलेंस, तो अच्छे बुरे का बैलेंस बना रहेगा हमेशा, ऐसा नहीं होगा कि अच्छे ही अच्छे हो, कभी नहीं हो सकता।
हाँ जी। हाँ जी।
तो ये वो सीख मुझे जब दो समझ आई थी, और फिर उसके बाद से आई डोंट थिंक मैंने उस चीज़ को कभी अपने ऊपर हावी होने दिया था।
जी।
तो अब अगर ट्रोलिंग अभी भी ऐसा नहीं होती नहीं होती तो है ही, पर अब मुझे फ़र्क नहीं पड़ता।
हाँ जी। हाँ जी।
तो अब मेरा ध्यान अगर सौ कमेंट्स है तो नब्बे पे रहता है, जो मुझे पता है बहुत अच्छे हैं, और उन दस पे नहीं रहता। और दस के लिए मुझे लगता है चलो कोई नहीं, और अच्छी बातें करूँगी, शायद ये भी थोड़ा ठीक हो जाए, बेटर फील करने लग जाए।
जी। इग्नोर करते हो कि आप बिल्कुल ही ये सोचते हो कि इनकी कोई वैल्यू ही नहीं है?
नहीं, मुझे ऐसा लगता है कि इन्होंने अभी तक वो चीज़ समझी नहीं है जो मैं करने की कोशिश कर रही हूँ।
जी।
तो जैसा कहते हैं ना कि छोटे बच्चे को आप कैसे अपनी बात समझा सकते हैं, उसको तो अभी जीना है वो चीज़।
जी। जी।
तो मेंटली मैं उस चीज़ को बच्चा और बड़े वाली बात करती हूँ कि शायद मेंटली वो अभी तक वहाँ नहीं पहुँचा है जहाँ मैं पहुँच गई हूँ, तो उसको टाइम लगेगा।
जी।
तो शायद उसके लिए भी मुझे और क्या करना चाहिए, मैं शायद अपने कंटेंट की तरफ चली जाती हूँ कि I will make some content for you, wait आपको इतनी हाई बात समझ नहीं आई तो मैं थोड़ा और सिंप्लीफाइड वर्जन में समझाऊंगी, सो दैट मैं आपकी लाइफ भी थोड़ा बेटर कर दूँ।
जी। <laughs> हाँ, बेसिक हाँ।
तो मेरे लिए अब एक हंसी मजाक ही हो गया है, I don't feel bad any more कि चलेगा, क्योंकि इतना प्यार ऑलरेडी आपको मिल रहा है, तो कुछ के लिए आप इतने बड़े ब्लेसिंग को तो नज़रअंदाज नहीं कर सकते।
जी। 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 अमेजिंग।
जितनी हमने इंटरेक्शन करी अभी तक, आपकी जो नॉलेज है वो बाकमाल है। अब आपने इतनी सारी नॉलेज इतनी छोटी एज में कैसे गैदर करी? मतलब कि आप क्या पढ़ते हैं, बुक्स पढ़ते हैं आप बेसिकली नॉलेज गेन करने के लिए या uh, वो चीज़ें समझने के लिए जो कि आपको आगे बढ़ा रही हैं, उनके लिए क्या क्या प्रैक्टिसेस करते हैं?
वन बुक्स डेफिनेटली, तो पर मेरी बुक्स की शुरुआत है स्क्रिप्चर्स, मेरा बेस स्क्रिप्चर्स है, तो मैं ज़्यादातर स्क्रिप्चर्स को ही बार बार पढ़ती हूँ।
ओके जी।
तो चाहे वो गीता जी है, रामायण है, श्रीमद् भागवत है, तो ये मेरा बेस है।
जी।
और जब आपकी नींव अच्छी होती है तो इमारत टिकती है।
जी।
उसके ऊपर आप, मैं सेल्फ हेल्प बुक्स बहुत पढ़ती हूँ, मैं मोटिवेशनल बुक्स बहुत ज़्यादा पढ़ती हूँ।
ओके।
कोई भी अच्छी बात की अगर किताब होगी तो मुझे पढ़ना अच्छा लगता है और मेरा मैक्सिमम टाइम अब पढ़ने में ही जाता है, क्योंकि अब मेरे लिए और कुछ नया करना रिसेंटली तो अभी नहीं है।
जी। जी। जी।
बाकी अब नए प्रोजेक्ट्स आप दिन भर कुछ ना कुछ सोचते हैं, पर अपनी फील्ड में अब मेरे लिए अब कंटिन्यूसली पढ़ते जाना कि आपको कुछ ना कुछ पता चलते जाए।
हंड्रेड परसेंट जी।
सेकंड, आप लोगों को सुनिए।
जी।
तो अगर मैं किसी के साथ बैठी और मुझे पता है कि नहीं इनके पास कुछ कहानियाँ हो सकती है, तो मुझे सुनना बहुत पसंद है और उससे आपको एक अलग पर्सपेक्टिव समझ में आता है ज़िंदगी का।
लर्निंग आपको अलग ही मिलती है।
हाँ, क्योंकि आपकी आप, मेरी अलग लाइफ है, आपकी अलग लाइफ है, आपके एनवायरनमेंट अलग था, मेरा एनवायरनमेंट अलग है और आपकी सीख बहुत अलग अलग हो सकती है, जो अगर मैं आपसे ना मिलूँ तो मैं कभी जान भी ना सकूँ।
जी। जी। हंड्रेड परसेंट आई थिंक एक्सपीरियंस की कोई वैल्यू ही नहीं है, वो नॉलेज सबसे बड़ी नॉलेज होती है।
हाँ, एग्जैक्टली।
जी।
तो वो चीज़ मुझे सुनना बहुत पसंद है लोगों को।
हाँ।
और अगर पॉडकास्ट नहीं है या कथा नहीं है तो मैंने कई बार लोगों को ये कहते सुना है कि हमने आपकी आवाज़ नहीं सुनी है, बट मुझे लिटरली बात करना, अगर मैं इन चीज़ों को नहीं कर रही हूँ या फिर मैं बहुत ही कोई क्लोज ग्रुप में जो मेरे परिवार या रिलेटिव है, मुझे सच्ची बोलना ज़्यादा नहीं पसंद है।
जी। जी।
मुझे सिर्फ सुनना है कि आप बोलिए, मैं सुन रही हूँ आपको, आपकी बातें सुन रही हूँ। मैं हो सकता है इतना रिएक्ट भी ना करूँ, बट मैं सब सुन रही हूँ और वो मेरे अंदर एक लर्निंग पैदा करता है कि हाँ, अब शायद इस पर्सपेक्टिव से भी आप कोई कंटेंट बना सकते हैं, आप कोई सीख ले सकते हैं।
जी। जी। आई थिंक सक्सेस का ये सबसे बड़ा रीज़न हो सकता है because out of hundred ninety eight people wants to speak and only two people are there जो बेसिकली सुनना चाहते हैं, तभी वो दो बंदे आगे निकलते हैं, दो इंसान उस चीज़ से आगे निकल जाते हैं।
जी।
अमेजिंग। अच्छा, एक और चीज़ मैं पूछना चाहता हूँ, आजकल के वक्त में अगर आप देखोगे जो जो स्टूडेंट्स हैं या जो यंग जनरेशन है, they are more inclined towards internet और digital world, and they waste a lot of time by spending their valuable time on those things which are actually which are which does not matter in their life.
हम्म।
तो अ, उनके लिए क्या मैसेज देना चाहोगे? अ, क्या करना चाहें, अ, आप बताना चाहोगे कि वो उस चीज़ से हटके अपना फोकस करें, जैसे आप छोटे होते से फोकस थे बिल्कुल, सो उनके लिए क्या आप बताना चाहेंगे?
बैलेंस अगेन, क्योंकि मैं कभी कोई ऐसी चीज़ बोलने की कोशिश नहीं करती जो मुझे पता है कोई करेगा नहीं।
जी। जी।
तो अगर मैं उनको बोल दूं कि नहीं नहीं आप ये सब छोड़ दो या आप ज़्यादा इन चीज़ों पे मत रहो, तो ये बोलेंगे कि वीडियो चेंज, <laughs> हाँ, हटा दिया तुरंत ही।
जी, हाँ, हाँ, ये सही नहीं है।
हाँ हाँ, ये तो इनको क्या पता।
<laughs>
ये मैं कथा में भी कहती हूँ कि आई नेवर से दैट कि डोंट अर्न मनी, ये सब मोह माया है, अरे ये सबसे कुछ नहीं।
जी। जी। जी।
अरे how can I say that जब मैं इस लाइफ में खुद हूँ, तो मैं ये बात कैसे कर सकती हूँ आपसे?
जी, बिल्कुल। जी, जी।
तो बिल्कुल नहीं है। Please earn money, please work hard, please अपना एक नाम बनाइए, अपना एक पोजीशन बनाइए कि आप समाज में कुछ प्लेस पर हो, कुछ कहने लायक हो।
हाँ। जी। जी। जी।
ये सब करिए, ये सब बहुत ज़रूरी है अगर आपने गृहस्थ यानी आपने एक मटेरियलिस्टिक लाइफ चुनी है और नहीं करना था देन वैराग्य चुनते ना आप।
जी। जी। जी।
आप बीच का रास्ता क्यों अपना रहे कि ना यहाँ का ना वहाँ का, ना ये लाइफ अच्छे से जी ना ये लाइफ अच्छे से जी, रिग्रेट में ही पूरी ज़िंदगी निकाल दी।
हाँ, हाँ। जी, जी।
I don't do that.
हाँ।
तो मैं इस लाइफ को बहुत अच्छे से जीती हूँ, बट आपका जैसे मैंने कहा जो मेन उद्देश्य कभी भी ये चीज़ें नहीं होनी चाहिए।
जी। जी, फोकस।
मेन मेरा मेन नहीं है ये, काम है मेरा, ये सब बाय प्रोडक्ट है जिसको मैं एंजॉय भी करती हूँ।
जी। जी।
I enjoy my materialistic life, I enjoy घर हो कुछ भी हो, बट मेरा मेन काम का मोटिव हमेशा मेरा जो उद्देश्य है वही है कि मुझे क्या चेंज लाना है, मुझे कितनी मेहनत करनी है।
जी। कोई रहता है। जी। जी।
तो वो आपको ध्यान रखें आपका पर्पस क्या है, आपको क्या बनना है, आपको क्या करना है।
जी। जी।
तो कुछ घंटे अपने दिन का आप अपने ग्रोथ में दीजिए कि आप क्या स्किल सीख सकते हैं, आप कितना पढ़ सकते हैं, आप अपने अपनों के साथ बैठ सकते हैं।
जी।
ये टाइम भी वापस नहीं आता।
बिल्कुल।
और ये मैं हमेशा कहती हूँ कि काम वापस आ सकता है, मनी वापस आ सकता है, अपने वापस नहीं आते।
नहीं आ सकते, बिल्कुल।
प्लीज़ अपनी फैमिली के साथ टाइम बिताइए, अपने पेरेंट्स के साथ।
जी।
आप भाग दौड़ में बड़े हो रहे हैं, आई अंडरस्टैंड, वो बूढ़े हो रहे हैं, अब उनके पास ज़्यादा टाइम नहीं है और आप इस टाइम को बहुत याद करेंगे, तो वो टाइम आप उनके साथ बिताइए।
जी। जी।
तो एक बैलेंस बनाइए, काम का बैलेंस है, एंटरटेनमेंट का बैलेंस है, फैमिली का बैलेंस है, और आप देखेंगे कि आपने सब कुछ जी लिया।
बिल्कुल, बिल्कुल। सारा कुछ। जी।
इस छोटी लाइफ में जीना तो सब कुछ ही है ना, तो वो थोड़ा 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 कुछ कुछ घंटे हर चीज़ को दीजिए और पता चलेगा एंड तक आपको लगेगा मैंने तो सब किया है अपनी लाइफ में।
बिल्कुल, बिल्कुल। तो बैलेंस। जी, जी। अच्छा, एक अ, ना आजकल बहुत प्रॉब्लम आती है, काफ़ी सारे हमें मैसेजेस भी आते हैं, इवन हम स्टूडेंट्स से बात करते हैं, how to identify their career. Like आप बड़ी छोटी एज में आपने अपना करियर आइडेंटिफाई कर लिया था, आपको उसमें पैशन दिखने लगा, उसके बाद वो आपका करियर बन गया।
जी। हम्म।
सो आइडेंटिफिकेशन कैसे हो सकती है? अ, क्या ऐसा कोई माध्यम है जिससे स्टूडेंट्स या बच्चे राइट चीज़ आइडेंटिफाई करें, पता कैसे लगेगा कि वो करना क्या चाहते हैं?
पहला तो एक तो आपका इंटरेस्ट, क्योंकि कहीं ना कहीं हर बच्चे का एक इंटरेस्ट होता है या टैलेंट होता है। दो चीज़ें, इंटरेस्ट और टैलेंट कई बार अलग-अलग भी होते हैं।
जी।
तो जिस चीज़ में उनका टैलेंट है हो सकता है वो इंटरेस्टेड नहीं है उस चीज़ में, पर अगर आपको इंटरेस्ट कहीं और दिख नहीं रहा है then definitely go with your talent.
बिल्कुल। जी।
क्योंकि कई बार आप देखेंगे कि लोग काम तो कर ही रहे हैं, बिना मन से कर रहे हैं और उसमें वो इतने अच्छे हैं भी नहीं, फिर भी रोते हुए ही काम पे जा रहे हैं, रोते ही वापस आ रहे हैं।
जी। जी।
तो फिर अगर रोना ही है तो टैलेंट पे रोना, कम से कम वहाँ काम तो अच्छे से हो पाएगा क्योंकि आपके अंदर उस चीज़ का टैलेंट है।
जी। बिल्कुल। हंड्रेड परसेंट।
और अगर आपको इंटरेस्ट मिल जाता है, फॉर एग्जाम्पल मुझे इंटरेस्ट मिल गया, मुझे इस काम में अच्छा लग रहा था, मुझे टाइम का पता नहीं चलता था।
जी। जी।
अगर मेरी क्लासेस कई बार होती थी तो I still remember मेरी मॉम मुझे बताती है कि मैं कभी स्कूल के लिए ऐसे नहीं जगी, मुझे जगाने के लिए टाइम लगता था कि उठो, और मेरा मन भी कई बार नहीं करता था। बट यही अगर मेरी क्लासेस है कि मैं रात को ढाई बजे उठ रही हूँ कि अरे मम्मी टाइम हो गया, आपने उठाया नहीं, मम्मी बोले, ढाई बज रहा है, सो जाओ, सुबह जाना है।
जी। जी। क्या बात है।
तो अपने आप आपका शरीर उठता है, आपको काम करने का मन करता है, तो वो इंटरेस्ट नहीं तो आप ढूंढिए।
जी।
और हर इंसान का होता है, देखिए टैलेंट, हाँ, इंटरेस्ट कुछ ना कुछ तो दिया भेजी ही है, उस पर काम करिए।
जी जी, हंड्रेड परसेंट। I think हर भगवान ने हर बंदे को कुछ ना कुछ कला दे के भेजी है। जी।
तो जैसे मैंने कहा अगर उस पर काम हो सकता है तो करिए, नहीं तो जो टैलेंट होगा उस पर करिए।
जी। जी।
कहीं ना कहीं आपको एक स्टेबल लाइफ तो बनानी ही पड़ेगी, चाहे वो आप इंटरेस्ट से बनाइए या आप टैलेंट से बनाइए।
अमेजिंग। हंड्रेड परसेंट। जी जी।
टेक योर टाइम.
हाँ जी।
मैं हमेशा कहती हूँ कि दस काम छोड़ने से अच्छा है एक काम को करने से पहले दस पंद्रह दिन या कितने महीने ले लो, पर आप चार पाँच दिन में एक जॉब करी हाँ।
जी।
फिर उसको छोड़ दी, फिर चार पाँच दिन, तो ये मत करो।
बदलेगी।
ये आपके कॉन्फिडेंस को भी कम करता है, क्योंकि कॉन्फिडेंस बढ़ाने का एक बहुत बड़ा वे इज़ कि अपने कामों को पूरा करिए।
जी जी। जी जी।
छोटे छोटे काम है। अगर आपने ये भी बोल दिया कि आज मैं अपना बेड बनाऊंगा, मैं अपने रूम को साफ करूंगा, प्लीज़ करो, क्योंकि आपको नहीं पता कहीं ना कहीं back of the mind ये आपके Confidence को बढ़ाता है।
जी। It it gives you confidence. जी हाँ जी, हाँ जी।
और नहीं तो नहीं किया तो आपको बताते कि तुमसे ये भी नहीं होता कि रूम भी तुमने क्लीन नहीं किया, तो वो आपको नहीं समझ आ रहा कि आप बैक टू बैक जब काम छोड़ रहे हैं, ये किया वो किया वो किया, वो आपके कॉन्फिडेंस को लो कर रहा है।
हाँ हाँ। जी। जी। जी।
तो टेक योर टाइम, काम करने से पहले बहुत दिन ले लो, महीने ले लो, पर फिर जब करो तो पीछे मत हटो।
पूरे अच्छे से करो तो।
जी।
अच्छा, अ, आपका नेक्स्ट विजन क्या है अब?
देखिए विजन है जो डिस्क्लोज अभी ज़्यादा नहीं कर सकते, बट बिल्कुल है, और spirituality को लेकर ही है, स्क्रिप्चर्स को लेकर।
<laughs>
आई रियली वांट, मैं हमेशा कहती हूँ कि ख़जाना तो आपके ही पास है, ख़जाना शुरुआती दौर से आपके पास था, ठीक है, इन्वेजन्स हुए, जो भी हुआ, आपकी चीज़ें चली गई, बट आपको वापस से याद करना है कि जो है यही है, आपके ही पास है।
जी। है।
इन्हीं चीज़ों को वेस्ट ले जा रहा है, उस पर एक्सपेरिमेंट्स कर रहा है और फिर पैकेजिंग चेंज करके अपना नाम डाल के आपको दे रहा है, और फिर आपको लग रहा है अरे वाह कितना कितना, अरे ये आपका ही है।
जी हाँ। <laughs>
I still remember कि बहुत मतलब कुछ ही टाइम पहले की बात है, किसी कंट्री ने लीव्स से प्लेट्स बनाई थी, जिसे हम इंडिया में पत्तल कहते हैं कि, और आपको बहुत सारे मंदिरों में होगा, कहीं भी होगा, आप देखेंगे पत्तलों पे प्रसाद मिलता है या खाना, बहुत पहले से है।
जी। हाँ, पतल, हाँ जी। जी। जी जी, हाँ जी, हाँ जी। और ये बहुत पहले से हमारे बचपन के टाइम से हम देखते आ रहे हैं।
हाँ जी, एग्जैक्टली।
जी।
और फिर उन्होंने बनाया और उन्होंने उसको पैकेजिंग करी कि हमने बहुत साल तक एक्सपेरिमेंट करके दुनिया की सबसे इको फ्रेंडली प्लेट्स बनाई है, <laughs> और यहाँ के लोग तालियां बजा रहे हैं।
हाँ जी।
लाइक आपको अपना नहीं दिखता है क्या?
पता, हाँ जी, और हमने कब जी।
ये तो आपके यहाँ ही था, यहीं से गया है।
हाँ हाँ।
तो इसलिए मैं कहती हूँ चीज़ें आपके ही पास है।
जी।
आपके जो बड़े होते हैं, आपके जो संत होते हैं, जो आपको अच्छी अच्छी बातें बता रहे हैं, प्लीज़ उनको सुनिए, उनको समझिए, और आपको धीरे धीरे समझ आएगा कि आपको लाइफ कैसे चेंज करना है, बेहतर करना है, वो आपको यहीं मिल रही है।
जी। जी। जी।
पर आप वही चीज़ें बाहर एक अलग पैकेजिंग में लेकर खरीद रहे हो और फिर समझ रहे हो कि आपको बाहर से कुछ।
जी। और के वो बहुत ये ये टॉपिक पे भी मैं एक क्वेश्चन पूछना चाहूँगा आपका। आजकल आप देखोगे इंडिया में हर बंदे को एक, खास करके अगर आप नॉर्दर्न इंडिया करोगे वो ज़्यादा है, यहाँ मेहनत नहीं करनी है बट फॉरेन जाना है।
जी,
और आप किसी से भी पूछोगे फॉरेन जाके करोगे क्या, किसी को कुछ नहीं पता, ब्लैंक। तो ये एक होड़ लगी हुई है हर बंदे को बाहर जाने की। आई थिंक इंडिया में कितनी ज़्यादा अपॉर्चुनिटीज़ ऑलरेडी हैं, जो कि मेरे को ऐसे लगता है, मैं बाहर जाने को बुरा नहीं कहता, बट आई थिंक अगर आप यहाँ इतना कुछ वर्कआउट कर सकते हो और इनटू टेन टाइम्स कर सकते हो, then why not stay here. So उसके बारे में आपका क्या व्यू है कि
मुझे ऐसा लगता है ये भी हमने ही किया है कि आप मान लीजिए कि कोई डिग्री भी है, अगर कोई अब्रॉड से डिग्री करके आ रहा है तो आप उसको अलग ही इज्जत देते हैं यहाँ पे, और यही यहाँ की डिग्री करी तो आप उसको इज्जत इतना देते नहीं हो।
जी। <laughs> जी।
तो ये हमने ही किया है। जिस दिन हम ठीक कर देंगे इन चीज़ों को कि नहीं, जो भी आप यहाँ पढ़ रहे हो कि वहाँ पढ़ रहे हो, यहाँ काम कर रहे हो कि वहाँ कर रहे हो, यहाँ फेमस हो कि वहाँ फेमस हो, आपको आपके काम के हिसाब से आपको रिस्पेक्ट मिलेगी, तो आई थिंक ये होड़ अपने आप ही ख़त्म हो जाएगी।
बिल्कुल सही। जी। जी। ख़त्म हो जाएगी, हाँ
तो ये होड़ कहीं ना कहीं इज्जत की है कि क्योंकि कई बार आप देखिए कि मनी वाइज भी ज़रूरी नहीं वहाँ बहुत ज़्यादा कईयों को मिल रहा है या लाइफस्टाइल बहुत अच्छी है कई, तो आई थिंक मुझे ऐसा लगता है इंडिया में जितनी लग्जरी है आपको नहीं है वहाँ, तो सारे काम आप खुद ही कर रहे हैं, हर चीज़ आपको, यहाँ तो इतना है भी नहीं।
जी। जी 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 जी। कहीं भी नहीं है, पूरे वर्ल्ड में कहीं नहीं है। जी जी जी।
तो पर एक वो है कि वहाँ जाने के बाद आपको अलग ही ट्रीटमेंट इंडिया में मिलती है कि जैसे जैसे हम लोग कहते हैं ना जवाई जी आते हैं, जहाँ दामाद पहली बार आता है तो ससुराल वाले पागल हो जाते हैं, तो कोई अब्रॉड से काम करके आता है ना, इंडिया पागल हो जाता है कि अरे बस इसी ने तीर मारा है, बाकी तो सब ऐसे ही हैं।
जी। <laughs> हाँ जी, पता नहीं कहाँ से। <laughs> जी। जी। जी जी। हाँ।
जो हम लोग एक दोहा आता है कि घर को जोगी जोगनो बाहर गाँव को सिद्ध, कि मतलब जो घर का अपना ज्ञानी भी होगा उसको इज्जत नहीं देंगे, और बाहर गांव का कोई ज्ञानी नहीं भी है लेकिन वो दो बातें भी अच्छी तो उनको लगता है कि नहीं इससे बड़ा सिद्ध तो कोई है ही नहीं, तो अपने वाले को कम इज्जत करके हम बाहर वालों को ज़्यादा इज्जत देते हैं।
जी। <laughs> जी। सिद्ध कोई नहीं है, हाँ जी, हाँ।
तो जैसा मैंने कहा खजाना आपके ही पास है, और अगर नहीं भी है, अगर आपको यहाँ अपॉर्चुनिटीज़ कम भी लग रही है तो आप अपना घर तो नहीं छोड़ के जाते ना, घर को बेहतर बनाते हो तो अपने घर को बेहतर बनाइए।
जी जी। जी। हाँ जी। जी। हंड्रेड परसेंट, हाँ जी। हाँ जी। जी।
और बाहर मैं नहीं कहती कि आपको काम नहीं करना चाहिए, बट जब आप बाहर ये सोच के जा रहे हैं कि यहाँ कुछ नहीं है, तब मुझे ऐसा लगता है कि तब आपकी जिम्मेदारी एज अ सिटीजन बनती है कि आप यहाँ भी कुछ करिए एंड वो चीज़ आप बाहर लेकर जाइए टू शो दैट कि आपकी कंट्री के पास कितना कुछ है and only you can do that.
जी। यहाँ पर जी। जी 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 बिल्कुल। जी।
हम मैं हमेशा कहती हूँ गवर्नमेंट के भरोसे आप रहकर काम नहीं कर सकते।
जी। जी।
अगर घर को बेहतर करना है तो कोई एक आदमी काम करेगा और बाकी सब ऐसे ही बैठे रहेंगे तो घर आगे नहीं बढ़ेगा।
खुद। जी।
काम सबको करना पड़ेगा।
सबको करना पड़ेगा।
तो देश के लिए भी तो यही है ना, ये आपका घर है।
जी जी।
कुछ लोग अगर कहेंगे कि हमने बस उसको जिम्मेदारी दिया वो करे तो ठीक, नहीं करे तो देश खत्म।
हाँ जी।
आप भी काम करिए, आप भी देश को अपने अपने फील्ड में काम करना शुरू करिए।
अपना एड ऑन हमेशा देते रहिए।
बिल्कुल, और बहुत लोग हैं, बहुत अच्छे अच्छे नाम हैं जो जिनको काफ़ी अपॉर्चुनिटीज़ बाहर मिले, उनको एक है कि नहीं नहीं हम ज़रूर जाएंगे, ज़रूर काम करेंगे, इवेंट्स के लिए जाएंगे, बट बढ़ाएंगे तो अपने ही देश को।
जी। जी जी जी। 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 अपने देश को। जी अमेजिंग।
तो ये आई थिंक मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि हम जिस दिन इस यहाँ के लोगों को भी उतनी इज्जत देना शुरू कर देंगे तो शायद जो एक मजबूरी में भी जाते हैं वो भी जाना बंद कर देंगे।
जी जी। पर्सपेक्टिव चेंज हो जाए।
जी
जी। Thank you very much Jaya ji, आपने वक्त निकाला और हमारे शो पे आए। एंड I am sure इसके बाद, इस शो के बाद बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स uh, हैं, यंगस्टर्स हैं जिनको motivation मिलेगी। एंड आपकी अमेजिंग जर्नी है and we wish you all the best.
thank
We are your big fan and हम चाहते हैं कि आप पूरे हिंदुस्तान में नहीं, पूरे वर्ल्ड पे छा जाओ। And those wishes are there from our side.
thank you,
हम आपको पूरा इस चीज़ के लिए विश करते हैं।
thank you, thank.
Thank you so much for coming. So that was Jaya ji at Friday Talks. See you next week at Friday Talks. Thank you.